Lazy Eyes ये टर्म सुनकर जो सबसे पहला ख्याल मेरे जहन में आता है वो ये कि कमज़ोर आंखें होंगी शायद। अ, आप मुझे बताएं कि ये बीमारी एग्जैक्टली होती क्या है?
Lazy eye, इसका इंग्लिश में हम इसको amblyopia भी बोलते हैं। इस ये एक विजन डिसऑर्डर है जिसमें कि बच्चे की नज़र बन नहीं पाती। उसके बहुत सारे कारण हैं। एक आंख में नज़र न बनना या कभी-कभी होता है कि दोनों आंखों में नज़र नहीं बन पाया, जिसका सबसे पहला कारण है कि सही समय पर चश्मा नहीं लगाना। दूसरा कारण है किसी बच्चे को भैंगापन है, उसकी वजह से भी ये होता है। तीसरा कारण है कि किसी को कोई कॉर्निया, हमारा ब्लैक पोर्शन आई का दिख रहा है, इसको कॉर्निया बोलते हैं, इसमें कोई ओपेसिटी आ जाना जिससे हमारी जो रेज होती हैं बाहर की वो अंदर आई के एंटर नहीं कर पाती, तो एक आंख हमारी अंदर से कमज़ोर होने लगती है। आपको मैं एग्जांपल लेके बताता हूँ कि अभी मैं चश्मा पहन रहा हूँ, अभी मैंने चश्मा उतार दिया, अभी मुझे कुछ नहीं दिख रहा, सारा ईजी है। अभी मैंने चश्मा लगा दिया, अब मुझे सारा क्लियर दिख रहा है, इस आँख से भी दिख रहा है, इससे भी दिख रहा है। पर lazy eye के केस में क्या होता है, कितना भी आप चश्मा लगा लें, आपको धुंधला दिख रहा है तो चश्मा का कितना भी पावर बढ़ा लें, वो आपको धुंधला दिखता रहेगा एक सर्टेन एज के बाद।
अच्छा, इसके एग्जैक्टली क्या वजह होती है? जैसे मैंने जो पढ़ा, हम लोग पढ़ रहे रिसर्च के दौरान, तो देखा कि ये ब्रेन के कमांड में कुछ मिसफंक्शन होने के कारण या कुछ एक तरह से ब्रेन के साथ कुछ मिसकम्युनिकेशन हो रहा है जिसके कारण आपकी एक आंख से आप कम देख पा रहे हैं और एक से आपको वैसा ही ठीक ठाक दिखता है।
हम्म, हम्म,
तो इसके क्या कारण है एग्जैक्टली?
बिल्कुल बिल्कुल, जैसे आके आपने बोला कि ज़्यादातर डिसऑर्डर ये एक आंख में होता है, कभी-कभी रेयरली दूसरी आंख में भी, दोनों आंखों में भी एक साथ हो सकता है।
हम्म।
जैसे कि किसी बच्चे को चश्मे का नंबर है एक आंख में, दूसरी आंख में कोई चश्मे का नंबर नहीं है, तो उसकी लाइफ सिंपल है, उसको दिख रहा है एक आंख से, उसने कभी कंप्लेन नहीं किया।
हम्म।
बट जिस आंख में चश्मे का नंबर है उससे हमेशा सबकॉन्शियसली उसको ब्लर दिखता रहता है, जो कि वो एक्सप्रेस नहीं कर पाता बच्चा कभी।
अच्छा।
जब बड़ा होता है रेयरली कभी उसने अपनी आंख को गलती से बंद कर लिया, एक आंख को देखा कि इस आंख से तो मुझे ब्लर दिख रहा है, आई टेस्टिंग कराने गए, मान लो उसकी एज 10 या 12 साल से ज़्यादा क्रॉस हो गई है, तो मतलब उसको amblyopia डेवलप हो चुका है।
हम्म। हम्म।
इसमें क्या होता है कि जैसे कि जिस आंख में चश्मे का नंबर है तो उस आंख से जो इमेज बनेगी वो ब्लर बनेगी और ब्रेन में प्रोसेस होगी, वो ब्लरी होगी इमेज। और जिस आंख में चश्मे का नंबर नहीं है उस आंख से जो इमेज बनेगी वो एकदम क्लियर इमेज बनेगी।
अच्छा।
दोनों को फ्यूजन ब्रेन में होता है, फिर एक थ्री डी इमेज बनती है, ठीक है।
हम्म।
तो ब्रेन जब परसेप्ट करता है कि एक आंख से जो इमेज है वो ब्लर बन रही है, तो वो कंफ्यूज हो जाता है। इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए वो एक आंख को सप्रेस कर देता है।
हम्म।
जो एक आंख की वजह से जो विजन बन रहा है वो ब्रेन में डेवलप नहीं हो पाता और एक सर्टेन एज के बाद ये विजुअल डिस्टर्बेंस परमानेंट हो जाता है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
जैसे कि एग्जांपल, मैंने जैसे चश्मा लगाया तो मुझे हंड्रेड परसेंट दिख रहा है। आप एक एम्ब्लायोपिक पेशेंट को कितना भी चश्मे का नंबर बढ़ा लो, कोई भी सर्जरी कर लो, उसका विजन इम्प्रूव नहीं हो सकता एक सर्टेन एज के बाद।